Hello bio youth. Today I am again with there some confusing terms. We all know in genetics few terms which are confusing to us. First, parents and paternal. हमने कभी इस चीज़ को कभी ध्यान देने की ज़रूरत नहीं समझी। पेरेंट तो सभी जानते हैं, पैटर्नल क्या है? पेरेंट में आपके मदर फादर दोनों आ जाते हैं, मगर पैटर्नल मतलब फादर से है। दूसरा कॉन्सेप्ट है जीन और allele. We all know DNA is made up of a genes, a gene sequences. Gene है क्या? कॉमन लैंग्वेज में कहें तो ये हेरिडिटी की यूनिट है, मतलब हेरिडिटी को पहुँचाने वाली एक इकाई, एक बेसिक फैक्टर्स जो कि आपके हेरिडिटी कैरेक्टर को जनरेशन बाय जनरेशन पास करने में हेल्प करते हैं। एलील क्या है? उसी जीन्स के एलील आपका वो टर्म इस्तेमाल होता है, ये आपके एक क्रोमोसोम है, होमोलोगस क्रोमोसोम। जब अगर ये लोकेशन किसी जीन के लिए बताई गई है, यानी अगर मान लें ये जीन हाइट को दिखा रहा है, ये जीन हाइट को दिखा रहा है, तो इसके दो फॉर्म हो सकते हैं। हाइट या तो टॉल हो सकती है जो डोमिनेंट हो, या तो डार्फ हो सकते हैं, यानी लोकस एक होगा मगर फॉर्म अलग-अलग होंगे, यानी जीन के सेम लोकेशन शेयर करने वाले फॉर्म को हम एलील्स कहते हैं। एक बार फिर से, जीन के यानी हाइट को रिप्रेजेंट करने वाले कुछ जीन्स होंगे, उसके दो फॉर्म्स को हम एलील कहते हैं। कैपिटल टी जो कि डोमिनेंट होगा यानी टॉल, स्मॉल टी जो कि रिसेसिव होगा यानी कि डार्फ। नेक्स्ट टर्म है आपका character and trait. Again from the genetics only, अगर हम कैरेक्टर हाइट को लेते हैं, मेंडल के अकॉर्डिंग उसने कोई भी मिडिल कैरेक्टर नहीं लिया था, यानी बीच का कैरेक्टर नहीं लिया था। तो हाइट अगर कैरेक्टर है उसके दो ट्रेट्स हो सकते हैं, या तो पर्सन टॉल हो सकता है या तो डार्फ हो सकता है, कोई मीडियोकर ट्रेट नहीं होगी। ठीक, यानी अगर मान लीजिए दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, अगर हम शेप लेते हैं, शेप अगर कैरेक्टर है तो कोई चीज राउंड हो सकती है या तो wrinkled. I hope now these terms are clear to you. Thank you dear.